तो friends, welcome to our channel Tax for Wealth. और ये जो आज मैं आपके सामने वीडियो लेके आ रहा हूँ ये आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव हो सकती है अगर आप लोग शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करते हैं या सोच रहे हैं शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करने की, क्योंकि ये जो वीडियो है ये आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराएगी कि Financial system में कैसे एंटर करना है। और आगे आने वाली जितनी भी वीडियोज़ हैं इस सीरीज़ में वो आप लोगों को गाइड करेंगी कि आप लोग अपना पैसा शेयर मार्केट में जब इन्वेस्टमेंट करें तो उसका एक अच्छा डिसीजन आप लोग ले पाएँ और अपनी नीड के हिसाब से ले पाएँ। तो इसका जो पहला स्टेप है वो आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि शेयर मार्केट में तो आप इन्वेस्टमेंट करेंगे, लेकिन शेयर मार्केट एक कंपोनेंट है हमारे पूरे Financial system का। अब Financial system क्या होता है वो आपको समझना बहुत ज़रूरी है। Financial system का जो मेन काम होता है वो है इकोनॉमिक ग्रोथ कराना, क्योंकि अगर इकोनॉमिक ग्रोथ होगी तो हमारी कंट्री ग्रो करेगी, कंट्री ग्रो करेगी तो आपकी इन्वेस्टमेंट पे अच्छे रिटर्न्स आपको मिलेंगे। ठीक है, तो जो इसका मेन स्ट्रक्चर होता है फाइनेंशियल मार्केट का या Financial system का वो हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले इसका काम कैसे होता है वो हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो जो सबसे पहला काम होता है Financial system का वो होता है हमारी जितनी भी सेविंग्स हैं उसको कन्वर्ट करे इन्वेस्टमेंट में। अगर हमारी सेविंग इन्वेस्टमेंट में कन्वर्ट हो जाती हैं तो जितने भी फंड्स है कंट्री में, नीड्स है फंड्स की, वो हम फुलफिल कर पाएंगे अपने आप से ही। ठीक है, अब इसमें जो दूसरा स्टेप होता है वो होता है जब फंड्स हमारे पास आ गया, यानी कि savings investment में कन्वर्ट होकर फंड बन के आ गई हमारे पास। अब उस फंड को हम किस सेक्टर में कितना अलोकेट करना है ये डिसाइड करना। ठीक है, तो ये काम भी Financial system का होता है। तीसरा जो काम होता है कि अब जितनी भी हमारी सेविंग्स है वो इन्वेस्टमेंट में कन्वर्ट तो होगी क्योंकि वो एक ट्रांजैक्शन बन जाएगी। अब ट्रांजैक्शन किस तरह करनी है, किसके थ्रू करनी है, किस जगह करनी है, इसका भी एक पूरा का पूरा सिस्टम होना चाहिए। तो ये भी Financial system का ही एक पार्ट है। ठीक है, उसके बाद Financial system के अंदर जितनी भी मार्केट्स हैं उनका डेवलपमेंट करना, क्योंकि टाइम टू टाइम जो नीड्स होती हैं वो चेंज होती रहती हैं और उसको कैसे ईजी किया जाए, उस टास्क को कैसे ईजी किया जाए, ये भी Financial system का ही काम है, ताकि आप लोगों का इन्वेस्टमेंट जल्दी से जल्दी और आसानी से लोगों तक पहुंच सके या कंपनीज तक पहुंच सके। ठीक है, जो नेक्स्ट स्टेप होता है उसमें एडवाइजरी सर्विस प्रोवाइड कराना आप लोगों को, ताकि आप लोगों का जो इन्वेस्टमेंट है वो एक अच्छी जगह अलोकेट हो सके। ठीक है, और इसका एक पूरा फाइनेंशियल का एक लीगल फ्रेमवर्क भी होता है Financial system का। इस फ्रेमवर्क में अगर हम बात करें तो सेबी यानी कि Securities Exchange Board of India, RBI यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और IRDA, जितने भी हमारे लीगल कंप्लायंस के इंस्टीट्यूशंस हैं वो सब इस लीगल फ्रेमवर्क को पूरा करते हैं। ठीक है, अब Financial system जो है हमारा उसके कुछ फीचर्स हैं, उस फीचर्स को हम डिस्कस करेंगे ताकि आप लोग एक छोटी सी नॉलेज इस बारे में ले सकें और आगे जाके जो आने वाली वीडियोस में नॉलेज दी जाएगी उसको रिलेट कर सके। तो Financial system का जो पहला फीचर है वो है इकोनॉमी की डेवलपमेंट कराना, ठीक है। जो दूसरा स्टेप है वो है जो सेविंग्स है उसको इन्वेस्टमेंट में कैसे कन्वर्ट किया जाए, ठीक है। एक लिंकेज जो होता है, जो सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट के बीच जो लिंक होता है उसको एक चैनलाइज करना, ठीक है। अगर वो लिंक नहीं हो पाएगा तो आपकी जो सेविंग्स है वो इन्वेस्टमेंट में कन्वर्ट नहीं हो पाएगी, ठीक है। जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो होता है अलोकेशन का जो रिस्क है, यानी कि आपका पैसा तो इन्वेस्टमेंट बन के आ गया लेकिन उसको अलोकेट करना है। अब उसके ऊपर रिस्क होता है कि भाई किस सेक्टर में कितना करना है, क्योंकि अगर सेक्टर वाइज अलोकेशन नहीं होगा तो किसी एक सेक्टर में ज़्यादा चला जाएगा, वो सेक्टर तो बूम करने लगेगा लेकिन जो अदर सेक्टर है वो वहाँ पर रुक जाएंगे। तो ये डिसाइड करना भी एक मेजर डिसीजन होता है सिस्टम का, ठीक है। इसके बाद जो होता है वो है एक डिपेंडेंसी, यानी कि आप लोग इन्वेस्टमेंट तो करेंगे लेकिन आपके पैसे की एक मतलब सिक्योरिटी होनी चाहिए। अब उस सिक्योरिटी कैसे होगी, क्योंकि गवर्नमेंट जब तक उस पर अपनी नज़रें नहीं रखेगी, यानी कि उसके ऊपर कोई एक रेगुलेटर नहीं होगा उसको रेगुलेट करने के लिए, तो कभी भी ये एक रिस्क बना रहेगा कि आपका पैसा कोई भी उठा के ले जा सकता है। तो आप लोग इन्वेस्टमेंट नहीं करोगे उसकी वजह से फिर कि भाई हमारा पैसा हमारे घर में रहे ज़्यादा सेफ है बजाय कि हम बाहर इन्वेस्ट करें उसको, ठीक है। तो इसके लिए रेगुलेटर्स बनाए गए हैं सिस्टम में। और जो फाइनेंशियल हमारा सिस्टम है उसके कंपोनेंट्स क्या होते हैं ये हम डिस्कस करेंगे। और जितनी भी इंफॉर्मेशन मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ वो आपको साइड में हमारे स्लाइड्स चल रही होंगी उसमें भी दिख जाएंगी, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो जितने भी कंपोनेंट्स हैं हमारे Financial system के, उसमें तीन मेजर कंपोनेंट्स हैं। सबसे पहला कंपोनेंट होता है हमारी फाइनेंशियल मार्केट। Financial market होगी तभी आप लोग मार्केट, जैसे आप कुछ खरीदने जाते हैं तो सबसे पहला आपका स्टेप होता है कि आप मार्केट में जाइए, वहाँ पे आप पसंद करेंगे आपको क्या खरीदना है। वैसे ही ये सिस्टम है, सिस्टम के अंदर मार्केट है। अब फाइनेंशियल मार्केट होगी तो फाइनेंशियल मार्केट में आपको किस जगह अपना पैसा लगाना है, अब उसको हम कहते हैं सिक्योरिटीज़। और अगर हम लीगल टर्म्स में बात करें तो प्रोडक्ट्स। अब सिक्योरिटीज़ के अगर मैं आपको एग्जांपल दे दूं कि आपको शेयर्स में जाना है, डिवेंचर्स में जाना है, ट्रेजरी बिल्स खरीदने हैं, यानी कि आपकी इन्वेस्टमेंट किस तरफ हो, आपके डिसीजन मेकिंग ये डिपेंड करती है, ठीक है। जो हमारा तीसरा कंपोनेंट होगा वो इंटरमीडिएरीज होगी, यानी कि मार्केट में आप इन्वेस्टमेंट तो करेंगे लेकिन इन्वेस्टमेंट किसके थ्रू करेंगे वो भी तो ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपके इंटरमीडिएरीज नहीं होंगी तो वो आपको एक डिसीजन मेकिंग में हेल्प करती है, तो आपका डिसीजन अच्छा नहीं हो पाएगा, ठीक है। डिसीजन अच्छा नहीं हो पाएगा तो मार्केट में जितने भी सिक्योरिटीज़ आने चाहिए time to time market grow नहीं कर पाएगी। तो इंटरमीडिएरीज का भी रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ये तीन मेजर कंपोनेंट होते हैं। अब इसके बाद जो हमारा जो आज का हम इन तीन कंपोनेंट में से आज हम पहले कंपोनेंट पे डिस्कस करेंगे वो है हमारी फाइनेंशियल मार्केट। अब जो फाइनेंशियल मार्केट होती है उसमें दो मेजर कंपोनेंट होते हैं, एक तो मनी मार्केट होती है, एक होती है capital market, ठीक है। मनी मार्केट इतनी वाइडर टर्म नहीं है इंडिया में, क्योंकि लोगों का ज़्यादा जो इंटरेस्ट होता है वो होता है capital market में इन्वेस्टमेंट करना, क्योंकि लोगों को लगता है कि भाई इन्वेस्टमेंट करेंगे रिटर्न अच्छा आएगा, पैसा बनाएंगे निकलेंगे यहाँ से। मनी मार्केट में ऐसा कुछ होता नहीं, उसमें थोड़ा टाइम देना पड़ता है आपको। तो जो मेन कंपोनेंट है मार्केट के वो है मनी मार्केट और capital market. अब मनी मार्केट जो है वो दो तरीके से काम करती है। वहाँ पे होता है एक ऑर्गेनाइज सेक्टर, एक होता है अनऑर्गेनाइज सेक्टर। अब जो ऑर्गेनाइज सेक्टर है वहाँ पे सब कुछ ऑर्गेनाइज मिलेगा आपको, यानी कि वो under the RBI work करेंगे, उसमें रजिस्टर्ड बैंक्स होंगे, कोऑपरेटिव बैंक्स होंगे आपके, ठीक है, RBI खुद होगा उसमें, जिसके थ्रू आप लोग अपनी सेविंग्स को इन्वेस्टमेंट में कन्वर्ट कर पाएंगे। एक होता है अनऑर्गेनाइज सेक्टर, उसमें क्या होगा, मनी लेंडर्स होंगे जिनका कोई रिकॉर्ड भी नहीं होगा, लेकिन वो लोग एक छोटे स्तर पे अपना काम कर रहे हैं, आप लोगों को एक मनी लेंडिंग की सर्विस प्रोवाइड करा रहे हैं। NBFCs होते हैं, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होते हैं, तो ये सब अनऑर्गेनाइज सेक्टर में आते हैं। लेकिन जो हमारा मेन फोकस होगा वो होगा capital market में, क्योंकि लोगों के बीच इंटरेस्ट सबसे ज़्यादा capital market का ही है। अब capital market में जो वर्क होता है वो दो तरीके से होता है, क्योंकि या तो आप इक्विटी में जाएंगे, इक्विटी मार्केट में, या आप जाएंगे डेप्ट मार्केट में। अब इक्विटी मार्केट काफ़ी बड़ी वाइडर टर्म है। इक्विटी मार्केट में जो इन्वेस्टमेंट होती है वो दो तरीके से होती है, या तो आप प्राइमरी मार्केट के थ्रू इन्वेस्टमेंट करेंगे या आप secondary market के थ्रू इन्वेस्टमेंट करेंगे। अब प्राइमरी मार्केट क्या होती है, आप लोगों का क्वेश्चन ये आ रहा होगा। तो प्राइमरी मार्केट जो होती है वहाँ पे जब पहली बार सिक्योरिटीज कंपनी लिस्ट करती है अपनी, तो जब पहली बार कंपनी की सिक्योरिटीज मार्केट में आती हैं तो वो प्राइमरी मार्केट के थ्रू आती हैं। क्यों? क्योंकि जब जैसा आपने देखा होगा अभी IRCTC का IPO आने वाला है, यानी कि वो पहली बार मार्केट में एंटर करने वाली है। तो जब पहली बार एंट्री होती है वो होती है प्राइमरी मार्केट। अब एक बार लिस्ट हो गई सिक्योरिटीज़, वो बार बार ट्रेड होती रहेंगी, आज तुमने खरीदा, कल किसी ने खरीदा, परसों किसी ने खरीदा। अब ये जो बाकी काम है ये सब फिर secondary market में आ जाता है, ठीक है। अब जो प्राइमरी मार्केट है उसमें जो कंपोनेंट्स होते हैं वो मैं आपको IPO के स्पेशल एक वीडियो बनाएंगे उसमें बताएंगे। अभी मैं आपको सिक्योरिटीज़ मार्केट का जो सेकंड कंपोनेंट है secondary market, उसके जो कंपोनेंट्स है बाकी वो मैं आपको बता देता हूँ, ताकि आप एक छोटा सा नॉलेज अपना गेन करें आज की वीडियो से, ठीक है। तो इसका जो सेकंड कंपोनेंट है वो है, या तो आप सेकेंडरी मार्केट में एंट्री करेंगे स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू, या फिर आप एंट्री करेंगे कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू। अब अगर आप सिक्योरिटी मार्केट में एंट्री करते हैं वो भी secondary market में, तो स्टॉक एक्सचेंज बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि जितना भी आपका ट्रेड होगा वो सारा स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू होगा। अब स्टॉक एक्सचेंज में जो ट्रेड होता है वो दो तरीके का होता है, या तो आप ऑफ मार्केट ट्रेड करेंगे, क्या मतलब कि कंपनीज के जितने भी शेयर वारंट्स होंगे वो आप ऑफलाइन मार्केट में होंगे, एक दूसरे से मिलेंगे, फेस टू फेस बातचीत करेंगे, डीलिंग करेंगे और एक्सचेंज कर लेंगे अपना इन्वेस्टमेंट और अपने शेयर्स को, ठीक है। लेकिन स्टॉक एक्सचेंज आपको दूसरी सर्विस भी प्रोवाइड कराता है जिसमें आप लोग ऑनलाइन अपने फंड्स को इन्वेस्टमेंट में कन्वर्ट कर सकते हैं और वहाँ से सिक्योरिटीज़ खरीद सकते हैं। अब इसमें आप ना बायर को जानते हैं ना बायर सेलर को जानता, ठीक है। और ये सबसे ईजी मीडियम है स्टॉक एक्सचेंज का, जिसके थ्रू आप अपनी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ठीक है। और जो दूसरा ऑप्शन होता है वो होता है कॉन्ट्रैक्ट्स का। अब इसमें जो कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं वो दो तरीके के होते हैं। इसमें या तो आप फ्यूचर मार्केट के कॉन्ट्रैक्ट्स उठाएंगे या आप स्पॉट मार्केट के कॉन्ट्रैक्ट्स उठाएंगे। अब इसमें जो डिटेलिंग होती है वो आपको आने वाली वीडियोस में पता चल जाएगा, लेकिन जितना भी Financial system है, Financial system का ये एक कंपोनेंट है। नेक्स्ट वीडियो में हम अगले कंपोनेंट यानी कि इसके जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो कौन कौन से हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी और आप लोग इससे थोड़ा सा तो नॉलेज ले पाएंगे और आने वाली वीडियोस को ज़रूर देखें ताकि पूरी सीरीज़ में जितनी भी इंफॉर्मेशन आपको दी जा रही है वो आपके लिए सहायक हो, ठीक है। तो धन्यवाद एंड गुड इवनिंग। और जिन लोगों ने पहली बार हमारे चैनल को ज्वाइन किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें वीडियो को, शेयर करें अपने दोस्तों और फ्रेंड्स के साथ और उन लोगों के साथ जो लोग मार्केट में एंट्री करना चाहते हैं।